नमस्कार, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल पर। और आज का जो वीडियो रहेगा वो डेडिकेटेड रहेगा मिसिंग नंबर पाँच के ऊपर। हालांकि मैंने सारे नंबर्स मिसिंग होने का एक वीडियो बनाया था, लेकिन आप में से कई लोगों ने मुझसे ये कहा था कि एक एक करके सभी नंबर्स का बनाइए। तो आप लोग कमेंट कीजिएगा आपकी डेट ऑफ बर्थ में क्या-क्या मिसिंग है, and we will try to make a video on that. मतलब पाँच मिसिंग है, चार मिसिंग है या कॉम्बिनेशंस अगर मिसिंग है तो आप कमेंट कीजिएगा और मुझे बताइएगा और मैं फिर कोशिश करूंगा उनके ऊपर वीडियोस बनाने की। तो आज डेमो के लिए एक डेट ऑफ बर्थ लिया मैंने एंड पेन ले लेता हूँ। देखिए यहाँ पर क्या है, छः और तीन का कॉम्बिनेशन है, छः और तीन का यहाँ पर कॉम्बिनेशन है। टू को लिख देते हैं यहाँ पर, फोर को लिख देते हैं यहाँ पर, एंड फिर आता है हमारा ट्रिपल वन, फिर आता है हमारा नाइन, फिर आता है हमारा एट, फिर आता है हमारा फोर। छः नंबर हमारा लाइफ पाथ है तो ये आ जाएगा लाइफ पाथ का नंबर, सॉरी ये बर्थ नंबर है और लाइफ पाथ हमारा यहाँ पर ये है। पाँच नंबर मिसिंग है और सात नंबर मिसिंग है। मैं ये नहीं आपको दोबारा से याद दिलाऊंगा एक चीज़ कि जब तक आप मैरिड नहीं हो जाते हैं तब तक आपकी इंडिविजुअल चलती है, और जब मैरिड हो जाते हैं तो आपको आपके लाइफ पार्टनर के साथ मिलाकर अपने लूशो को देखना चाहिए। उससे आपको बहुत अच्छी क्लैरिटी ऑफ थॉट मिलते हैं, क्योंकि शादी हो जाने के बाद फिर आप दोनों एक ही हो जाते हैं और एक ही डिसीजन पे काम करते हैं। तो उनकी जो डेट ऑफ बर्थ होती है वो भी आपकी लूशो पे इम्पैक्ट करती है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अगर हम करंट सिचुएशन में देखें, यहाँ पर मैं Pinnacle की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कुआं नंबर की बात नहीं कर रहा हूँ, सिंपल पाँच नंबर की बात कर रहा हूँ। अगर पाँच नंबर सारे जोड़ तोड़ लगाने के बाद भी आपका पाँच नंबर मिसिंग आ रहा है तो Pinnacle लगा लिया आपने, ईयर नंबर लगा लिया, सब कुछ लगा लिया, उसके बाद भी अगर आपका पाँच नंबर मिसिंग आ रहा है, जो कि यहाँ पर है मिसिंग फिलहाल के लिए, इसका क्या इम्पैक्ट होगा? देखिए पाँच नंबर जो होता है मरकरी का नंबर होता है, यानी कि बुध का नंबर होता है, और इसके फ़ायदे और नुकसान भी होते हैं। देखिए फ़ायदे ये होते हैं कि जिनके पास पाँच नंबर होता है अपनी डेट ऑफ बर्थ में, वो बहुत ज़्यादा एनवायरमेंटल फ्रेंडली होते हैं और बहुत ज़्यादा जल्दी अडेप्ट हो जाते हैं एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग। वो झोंपड़ी में रहते हैं तो झोंपड़ी के अकॉर्डिंग रह लेंगे, कोठी में रहते हैं तो कोठी के अकॉर्डिंग रह लेंगे, जहाँ जाएंगे वहाँ पर एडजस्ट हो जाते हैं। सबसे अच्छी बात उनके अंदर ये होती है। कितनी भी दिक्कत हो, कितना भी प्रॉब्लम्स हो, ये आपको इनका फेस हमेशा आपको स्माइली मिलेगा अगर ये पाँच नंबर उनकी डेट ऑफ बर्थ में है तो। दुख हो सुख हो, किसी भी तरीके की दिक्कत हो, उससे किस तरह से बाहर आना है, किस तरह से उनको ओवरकम करनी है अपनी प्रॉब्लम्स, वो पांच पांच नंबर को बहुत तरीके से आता है करना। बहुत कम लोग इस बात को जानते हैं कि ये बहुत ज़्यादा रोमांटिक होते हैं, लेकिन एक्सप्रेसिव कम होते हैं। पाँच नंबर जिससे प्यार करेगा उसके प्रति बहुत ज़्यादा डिवोटेड रहेगा, और क्योंकि अर्थ का नंबर है, बीच सेंटर का नंबर है, और अगर टू फाइव एट को पूरा करता है आपकी लूशो में तो आपको माला माल बनाएगा, आपको प्रॉपर्टी वाला बनाएगा और बहुत ज़्यादा सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ आप चलोगे। एक चीज़ की बात यहाँ पर होती है कि इनको बहुत ज़्यादा फ्रीडम की ज़रूरत होती है। ये किसी के ऊपर अगर आप इन, इनके ऊपर कोई बैठा है और ज़बरदस्ती इनसे काम कराएगा तो काम नहीं कर सकते। ये हर नंबर के साथ फ्रेंडली हैं, कोई कहीं पर कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं आती। अब ये तो अच्छी बातें हो गई, अब जो गलत बातें हैं वो आप समझ लीजिए। उसके बाद मैं रेमेडी भी बताऊंगा इसकी कि अगर पाँच नंबर मिसिंग है आपका तो आपको क्या रेमेडी करनी है। देखिए, अगर पाँच नंबर आपकी लूशो में जो है वो मिसिंग होता है या आपकी डेट ऑफ बर्थ में मिसिंग होता है, इन दैट केस आपको अपने आपको सेट करने में दिक्कत आएगी, यानी कि आप जो भी गोल्स अपने सेट करना चाहेंगे उसमें आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी। आपके गोल्स फ्रीक्वेंटली चेंज होंगे जिसमें आपकी दिक्कत जो है आ सकती है। अब आ, आपको कांस्टेंट मोटिवेशन चाहिए होगा काम करने के लिए। कोई भी काम आप कर रहे हैं उसमें जब तक कोई मोटिवेशन नहीं आएगा, सपोज करिए कि आप एक यूट्यूब का चैनल बना रहे हैं, उसमें व्यूज़ नहीं आ रहे, तो एक समय ऐसा आएगा कि आप उसको चेंज करने की आ, कोशिश करेंगे, कुछ नया करने की कोशिश करेंगे जिसमें आप परेशान भी हो सकते हैं। आप परेशान इस इन द सेंस ऑफ क्योंकि कल कई बार जब पाँच नंबर मिसिंग होता है तो आदमी जल्दबाज किस्म का होता है, फैक्ट्स पे नहीं जाता। तो यहाँ पर आपको अपने इमोशंस से काम नहीं चलाना है, आपने अपने जो है प्रैक्टिकल तरीके से काम करना है। पाँच नंबर अगर मिसिंग होता है तो थोड़ा सा क्रोध भी जल्दी आएगा और वाणी दोष उत्पन्न हो जाता है। और कोई भी काम अगर आप करने जा रहे हैं, अगर पाँच मिसिंग है तो पहले उसके फैक्ट्स को देख लें, नेगेटिव और पॉजिटिव एस्पेक्ट्स को आपको देखना पड़ेगा, तभी आप कोई काम करें। अगर आप जल्दबाजी में कोई काम करते हैं तो दिक्कतें आपकी बढ़ सकती हैं। अब इसमें एक चीज़ मैं यहाँ पर और जोड़ना चाहता हूँ कि अगर आपका पाँच नंबर मिसिंग है, बुध अगर आपका ख़राब है, तो दो तीन चीज़ें और आपकी होती हैं, जैसे कि बुआ से, बहन से और साली से रिश्ते जो होते हैं वो थोड़े से ख़राब ही रहते हैं आपके, और उनके साथ खासतौर से बहन और साली के साथ जो रिश्ते होते हैं वो कुछ खास नहीं होते, हमेशा कम्युनिकेशन की गैप रहती है और कोई ना कोई इश्यूज जो हैं वो चलते रहते हैं। अब अभी कितनी बातें आपके ऊपर लागू हो रही हैं ये मेरे को कमेंट करके बताना। ये मेरे सारे एक्सपीरियंसेस हैं जो मैंने पिछले कई सालों की प्रैक्टिस में अपने इकट्ठे किए हैं। दूसरा, जब पाँच नंबर मिसिंग होता है तो रात में जागने की आदत भी देखने को मिलती है। रात में आदमी बहुत देर तक जागता है और अननेसेसरी थॉट्स में वो रहता है, और कई बार गुस्से में आके अपशब्दों का प्रयोग भी वो करता है, और सेक्स लाइफ जो होती है उसमें थोड़ा सा ज़्यादा आतुर रहता है वो जब पाँच नंबर जो होता है वो मिस होता है। अब रेमेडी की बात मैं कर लेता हूँ कि रेमेडीज़ आपको क्या करनी है। रेमेडीज़ देखिए बहुत आसान है, मैंने दोनों तरफ की रेमेडीज़ रखी हैं, जो लोग हिंदू धर्म में हैं उनके लिए भी रखी है और जो हिंदू धर्म में नहीं है उनके लिए भी रखी है। तो देखिए जो हिंदू धर्म में है उनके लिए तो गणेश जी की पूजा बहुत ज़्यादा इसेंशियल हो जाती है, क्योंकि बुध का नंबर है, जितना आप इसको इम्पोर्टेंट रखेंगे, जितना ज़्यादा इसको आप तरीके से रखेंगे उतना आपको फ़ायदा देगा। एंड uh, माँ दुर्गा की आप उपासना कीजिए, इससे आपको शक्ति मिलेगी, सोचने का एक साहस मिलेगा और आपका पाँच नंबर अगर मिसिंग है तो इम्पैक्ट उसका जो है वो कम आपको देखने को मिलेगा। गणेश जी की पूजा तो मस्ट है, आप गणेश जी के मंत्रों का जाप कर सकते हैं और बुधवार वाले दिन अगर आप दुर्वा घास गणेश जी को अर्पित कर, अर्पण करें तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। अब मैं अलग थोड़े से और बताता हूँ आपको। देखिए सा, साबुत हरे मूंग का दान अगर आप करते हैं बुध के दिन अपने नीड के अकॉर्डिंग, मतलब अपनी जेब के अकॉर्डिंग, तो ज़्यादा बेहतर है। दस रुपये के भी लेंगे तो काम वो उतना ही करेगी जितना उसे करना है। एंड गाय को रोटी खिलाइए आप फ्रीक्वेंट वे में, तो इससे बहुत फ़ायदा होता है। इससे कैरियर से जुड़े हुए जो दिक्कतें होती हैं वो आपकी ख़त्म हो जाती हैं। और बुध वाले दिन अगर गाय को हरा चारा खिला सकते हैं तो वो ज़रूर खिलाएं, आपको बहुत इससे फ़ायदा होगा। And last for but not the least, अपनी बुआ के साथ, अपनी बहन के साथ और अपनी साली के साथ। अगर आपकी बहन नहीं है, आपकी कोई रियल सिस्टर नहीं है, कोई मुँह बोली बहन है, तो उसके साथ अपने रिलेशंस को अच्छा रखें। और साली के साथ अगर रिलेशन नहीं है सही तो कोशिश करें ठीक करने की, लेकिन अगर नहीं होते हैं तो एटलीस्ट बुआ और जी के साथ या और अपनी बहन जी के साथ अपना रिश्ते को थोड़ा मजबूत करें। तो ये पाँच नंबर के ऊपर एक डिटेल वीडियो था। अगर आपको भी अपने बारे में कुछ पूछना है तो आप जो है कमेंट करिएगा। एंड आपके lo shu grid में और आपकी डेट ऑफ बर्थ में जो नंबर मिसिंग है वो आप कमेंट करिए। मैं धीरे-धीरे सभी वीडियोस बनाऊंगा और आपको बताऊंगा। देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। अपना प्यार दीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइएगा, जिससे आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएँ। देखने के लिए धन्यवाद। मेरे कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे।